हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अशोक MAGICAL CHEMISTRY में। फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में मैं शुरू करने वाला हूं solution chapter, जो कि class 12 का एक चैप्टर है। और आज जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो बेसिक्स ऑफ सॉल्यूशंस के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि solution में क्या-क्या चीज़ें होंगी जो हमारे चैप्टर में न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए और बाकी सारे कॉन्सेप्ट को समझने के लिए जरूरी होंगी। और इसमें कुछ कॉन्सेप्ट तो हम बहुत पहले से पढ़ते आते हैं फ्रेंड्स, बट आज इसको और भी क्लियर कर लेंगे हम। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स बेसिक्स इसका। और फर्स्ट लेक्चर है solution का, ध्यान से इसको आप देखिएगा, काफी इजी ढंग से मैंने तैयार किया है इसको। फ्रेंड्स, वही वर्ड आता है सबसे पहले कि solution, and the question arises what is the solution, solution क्या होता है। तो थोड़ा मैं बेसिक की तरफ ले चलूंगा आपको फ्रेंड्स कि मिक्सचर क्या होते हैं। अगर हम सब्सटेंस की बात करते हैं तो दो तरह के सब्सटेंस होते हैं, एक होता है प्योर और एक होता है इम्प्योर। प्योर सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो केवल एक ही तरह के पार्टिकल से मिलके बने होते, और इम्प्योर सब्सटेंस ऐसे होते हैं जिसमें मोर देन वन टाइप के पार्टिकल मिल जाएं। जैसे अगर कहीं पे खाली आपने चीनी ले लिया है एक चम्मच, तो चीनी केवल और चीनी है, that is the pure substance, क्योंकि उस चीनी वाले चम्मच में सारे के सारे पार्टिकल किसके होंगे, चीनी के होंगे। वैसे अगर एक ग्लास अगर पानी ले लिया आपने तो भी क्या हो जाएगा, प्योर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उस ग्लास के पानी में होगा क्या, सारे के सारे पानी के मॉलिक्यूल होंगे, यानी कि सब भी एक तरह के मॉलिक्यूल होंगे। सो ऐसे सब्सटेंस जिसमें केवल एक तरह के पार्टिकल होते हैं उनको क्या कहते हैं, प्योर। बट अब सेकेंड कंडीशन आ जाती है फ्रेंड्स कि अगर हम उस एक चम्मच चीनी को एक ग्लास पानी में मिला देते हैं, अब मिलाएंगे तो अब वो ग्लास का जो कंटेंट है उसमें दो चीज हो जाएंगी, एक हो जाएगा वाटर, एक हो जाएगा चीनी। यानी कि अब वो चीज किन, किस चीजों से मिलके बना हुआ है, मोर देन वन टाइप से मिलके बना हुआ है। और ऐसे सब्सटेंस जो एक से ज्यादा तरह के पार्टिकल के मिलने से बनते हैं उनको क्या कहते हैं, इम्प्योर सब्सटेंस नाम देते हैं या फिर मिक्सचर नाम देते हैं। अब वो मिक्सचर जब बनता है तो दो तरह के मिक्सचर होते हैं, एक होता है होमोजीनियस मिक्सचर और एक होता है हेटेरोजीनियस मिक्सचर। होमो मीन्स क्या होता है, एक जैसा। तो होमोजीनियस मिक्सचर एक ऐसा मिक्सचर होता है जहां पर हम कंपोनेंट के मिलने के बाद नेकेड आई से चाहे माइक्रोस्कोप के हेल्प से देख के ये हम नहीं बता सकते, ये नहीं आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये किन किन चीजों से मिलके बना हुआ है। मीन्स पार्टिकल क्या हो जाएंगे, विजिबल नहीं होंगे सारे के सारे। और हेटेरोजीनियस मिक्सचर एक ऐसा मिक्सचर होता है जहां पे पार्टिकल को हम नेकेड आई से या फिर माइक्रोस्कोप के हेल्प से देख के ये पहचान सकते हैं कि मिक्सचर किन किन पार्टिकल से मिलके बना होता है। सो होमो मीन्स क्या होता है, एक जैसा दिखने वाला। हेटेरो मीन्स क्या होता है, डिफरेंट टाइप का दिखने वाला। अगर होमो की बात करते हैं तो होमोजीनियस का एग्जाम्पल हो जाता है क्या, solution. और हेटेरोजीनियस में दो कैटेगरी आ जाती हैं, एक आ जाता है हमारा कोलाइडल solution और दूसरा आ जाता है हमारा सस्पेंशन। सो अगर हम solution की बात करते हैं फ्रेंड, तो solution is a homogeneous mixture.
Solution होता क्या है? मिक्सचर होता है, बट कैसा मिक्सचर होता है? होमोजीनियस मिक्सचर, यानी कि हम कंपोनेंट को नेकेड आईज चाहे माइक्रोस्कोप की हेल्प से देख के आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं। सो solution को कैसे आप डिफाइन कर सकते हैं कि solution is a homogeneous mixture. Solution एक ऐसा होमोजीनियस मिक्सचर होता है डिफरेंट कंपोनेंट्स का, जिसमें कंपोनेंट का परसेंटेज कुछ हद तक कम या ज्यादा हो सकता है। अब इस बात को थोड़ा समझिएगा आप। अगर मैं एक गिलास पानी ले लिया हूं, एक गिलास पानी में मैंने एक चम्मच चीनी मिलाया तब भी solution ही बनेगा। अगर दो चम्मच चीनी मिला दिया तब भी solution ही बनेगा, और तीन चम्मच मिला दिया तभी क्या बनेगा? Solution ही बनेगा। यानी कंपोनेंट का जो कंपोजिशन है, अमाउंट है, वो कुछ हद तक, कुछ लिमिट तक क्या कर सकता है, बदल सकता है, फिर भी आप उसको क्या बोलेंगे? Solution ही बोलेंगे। यानी friends, solution is a homogeneous mixture. क्या हो गया? Solution is a homogeneous mixture of two or more components in which the composition of the components can vary within certain limit. Solution दो या दो से अधिक कंपोनेंट का एक मिक्सचर होता है जिसमें उसके कंपोनेंट के अमाउंट कुछ हद तक क्या हो सकते हैं, बदल सकते हैं, तब भी आप उसको क्या बोलेंगे? Solution ही बोलेंगे। अगर हम solution के कंपोनेंट की बात करते हैं, जो कंपोनेंट का मतलब होता है फ्रेंड, वो किन किन चीजों से मिलके बना हुआ है, तो solution के दो कंपोनेंट होते हैं, एक को कहते हैं सॉल्यूट और एक को कहते हैं सॉल्वेंट। सॉल्यूट वो होता है सब्सटेंस जो घुल जाता है, जो अपनी फिजिकल स्टेट क्या कर लेता है, लूज कर देता है, खत्म कर देता है। मतलब बाहर से तो हमको चीनी दिखाई देती है कि हम चीनी मिला रहे हैं, बट घुलने के बाद हमको चीनी दिखाई नहीं देती है। सो वो कंपोनेंट जो अपना फिजिकल स्टेट लूज कर देता है, अपनी आइडेंटिटी फिजिकली खत्म कर देता है, उसको क्या कहते हैं? सॉल्यूट। और जो घुलने का काम करता है फ्रेंड्स, उसको क्या कहते हैं? सॉल्वेंट। सॉल्वेंट का फिजिकल स्टेट नहीं बदलता, वैसे ही बना रहता है। अगर हम बाहर से देख के जनरली एक आइडिया लगाना चाहें कि कौन सा सॉल्यूट होगा, कौन सा सॉल्वेंट होगा, सो सॉल्यूट जनरली क्या होता है, लेस अमाउंट में होता है, और सॉल्वेंट क्या होता है, लार्ज अमाउंट, ज्यादा क्वांटिटी में लेते हैं। बट ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि सॉल्यूट अगर कम में ही हो, हो सकता है समटाइम कि ये अमाउंट वेरी भी कर सकता है। जैसे एक बेसिक एग्जांपल ले लेते हैं फ्रेंड, अगर मान लीजिए जो जलेबी का सीरा होता है, आप चीनी मिला के और वाटर मिला के जो आप बनाते हो, लगभग उसमें सिक्सटी परसेंट क्या होता है, शुगर होता है, और फोर्टी परसेंट क्या रहता है, वाटर। वहां पे वाटर कम होता है, बट वहां पर भी वाटर कैसा काम करेगा, सॉल्वेंट की तरह काम करेगा। यानी आप बिल्कुल हार्ड एंड फास्ट ये नहीं कह सकते हैं कि सॉल्यूट हमेशा कम ही होता है। हाँ, जनरली सॉल्यूट क्या होता है, कम होता है, सॉल्वेंट क्या होता है, ज्यादा होता है। सो कैसे आप डिफाइन करेंगे कि सॉल्वेंट होता क्या है?
सॉल्वेंट डिफाइन करने के लिए एक सीधा सा क्राइटेरिया फ्रेंड कि जो फिजिकल स्टेट सॉल्वेंट का होगा उसी फिजिकल स्टेट का solution बनेगा, या फिर solution बनने के बाद अगर फाइनली solution कैसा आ रहा है, लिक्विड आ रहा है, तो लिक्विड वाला कंपोनेंट ही क्या रहा होगा, सॉल्वेंट रहा होगा। अगर सॉलिड आ रहा है तो सॉलिड वाला कंपोनेंट ही क्या रहा होगा, सॉल्वेंट रहा होगा। अगर गैस आ रहा है बनने के बाद तो गैस वाला कंपोनेंट क्या रहा होगा, सॉल्वेंट रहा होगा। यानी कि the solvent is a component which physical state is same as the solution. जो फिजिकल स्टेट भौतिक अवस्था सॉल्वेंट की होगी या solution की होगी वही क्या होगी, सॉल्वेंट की होगी। यानी कि सॉल्वेंट और solution की फिजिकल स्टेट क्या होगी, बिल्कुल सेम होगी। तो इस आधार पे आप बिल्कुल क्लियर कट बता सकते हैं यही सॉल्वेंट है इन सारे कंपोनेंट्स में। Solution which contains two component called binary solution. अब solution कम जो अगर दो कंपोनेंट रखता है फ्रेंड्स, यानी कि जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, खाली एक चीनी और एक पानी मिला देते हैं, यानी एक कंपोनेंट चीनी हो गया, एक कंपोनेंट पानी, तो दो कंपोनेंट मिल के बनने वाले solution को क्या कहते हैं, बाइनरी solution. बट हो सकता है तीन चीज भी आप मिला सकते हैं, बट उसको आप क्या बोलेंगे, टर्सरी बोलेंगे, उसके बाद क्वाटर्नरी बोलेंगे, चार मिला देंगे तो। टर्सरी solution में क्या होता है, मान लीजिए चीनी पानी के साथ आपने नमक मिला दिया, क्या हो गया, टर्सरी solution. इसमें को अगर चौथा solution मिला देंगे सब्सटेंस तो क्या हो जाएगा वो, क्वाटर्नरी solution. बट हमको इस चैप्टर में किसके बारे में पढ़ना है, binary solution. So binary solution एक ऐसा solution होता है जिसमें केवल दो कंपोनेंट होंगे, एक होगा सॉल्यूट और एक होगा सॉल्वेंट। एक चीज और ध्यान में रखना है फ्रेंड कि किसी भी solution में सॉल्यूट मोर देन वन हो सकते हैं, बट सॉल्वेंट हमेशा क्या रहेगा, केवल एक ही रहेगा। जैसे अगर पानी में घोल देते हैं नमक और चीनी तो यहाँ पे दो सॉल्यूट हो जाएंगे, बट यहाँ पे सॉल्वेंट हमेशा कैसा रहेगा, एक ही रहेगा। अब on the basis of three state of the matter, आप जानते हैं मैटर के तीन स्टेट होते हैं फ्रेंड्स, सॉलिड, लिक्विड और गैस। ये तीनों आपस में मिलके टोटल नाइन टाइप्स के solution बना लेते हैं। कैसे आप देख सकते हैं, सॉलिड को अगर हमने लिक्विड में डिसॉल्व किया, सॉलिड को सॉलिड में, सॉलिड को गैस में, तीन हो गया। अब अगला आता है लिक्विड को सॉलिड में, लिक्विड को गैस में, लिक्विड को लिक्विड में, छह हो गया। फिर लास्ट आता है गैस को सॉलिड में, गैस को लिक्विड में और गैस को गैस में। So there are total nine types of solution. कितने तरह के होते हैं, नौ तरह के solution होते हैं। जैसे कि एग्जांपल लेके चलता हूं, लिक्विड सॉल्यूट अगर लेते हैं, सॉलिड क्या हो गया, सॉल्वेंट। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, अगर सॉल्वेंट कैसा सॉलिड है तो solution का नेचर भी कैसा आएगा, सॉलिड ही आएगा। एग्जाम्पल आप देखिएगा, यहाँ पे लिक्विड सॉलिड में मिलाते हैं, इसका एग्जाम्पल हो जाता है एमलगम। आप यहाँ पे थोड़ा सा रिवर्स करेंगे तो क्या आ जाएगा, solid in liquid. Solid in liquid तो कैसा बनेगा, लिक्विड, यानी कि शुगर को अगर वाटर में डिजोल्व करेंगे तो शरबत बन जाएगा। बट यहाँ पे वो चीज नहीं है, यहाँ पे लिक्विड को हमने क्या दिया है, सॉलिड में मिला दिया, यानी कि यहाँ पे सॉल्वेंट क्या है, सॉलिड है, और सॉलिड क्या है, लिक्विड। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल आ जाता है फ्रेंड्स एमलगम।
एमलगम क्या होता है? किसी भी मेटल का मरकरी के साथ मिक्सचर क्या कहलाता है? एमलगम कहलाता है। यानी mixture of any metal with mercury is called amalgam. इसी को हम क्या नाम दे देते हैं? एमलगम नाम दे देते हैं। तो यहाँ पे solution का कुछ बेसिक हमको मिला। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अब जो solution है, अगर इसको हम डिफ्रेंशिएट करें, अलग-अलग टाइप में डिवाइड करें, तो कई सारे आधार हैं कि पानी में मिलके बना है कि किसी और लिक्विड में मिलके बना है, वो ज़्यादा गाढ़ा है कि कम गाढ़ा है। तो यहाँ पे कुछ पैरामीटर्स आपको ध्यान में रखने होंगे solution chapter पढ़ने के लिए। उसमें सबसे पहला है aqueous solution. एक्वा का मतलब होता है फ्रेंड्स वाटर। क्या होता है? वाटर। तो aqueous का मतलब क्या हो जाएगा? Water. Solution means solution, means ऐसा solution जिसमें जो सॉल्वेंट का काम करे वो क्या हो? वाटर। यानी किसी सब्सटेंस को अगर हम पानी में घोल के solution बनाते हैं तो उसका नाम क्या दे देते हैं? Aqueous solution. इसको AQ से रिप्रेजेंट करते हैं। These are the solutions in which water acts as the solvent. Example क्या हो जाएगा friends? Sugar plus water. Water में आपने क्या मिला दिया? चीनी मिला दिया। साल्ट प्लस वाटर भी ले सकते हैं, अल्कोहल प्लस वाटर भी ले सकते हैं। मीन्स ऐसा solution जिसमें वाटर एक सॉल्वेंट की तरह काम करता है, अगर पानी में घोल के बनाते हैं किसी भी चीज का solution फ्रेंड्स, तो उसको नाम देते हैं aqueous solution. आगे आता है friends non aqueous solution. Non aqueous, non means क्या होगा? नहीं, आप समझ सकते हैं। मीन्स ऐसा solution जिसमें पानी सॉल्वेंट की तरह काम नहीं करता है। अगर पानी सॉल्वेंट की तरह काम नहीं करता तो इसकी जगह पे कोई और लिक्विड सॉल्वेंट की तरह काम कर रहा होगा। सो द solution, यानी कि these are the solution in which other liquids except the water acts as solvent. अब अदर लिक्विड में हो सकता है आपका बेंजीन भी हो सकता है, टॉल्यून भी हो सकता है, अल्कोहल भी हो सकता है, ईथर भी हो सकता है, केरोसिन भी हो सकता है, पेट्रोल भी हो सकता है। सो ये ऐसे लिक्विड हैं, अगर इस कंपोनेंट में अगर मिला के अगर solution बनाते हैं तो यहाँ पे वाटर का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। सो ऐसे solution जिसमें पानी में घोल के नहीं बनाते हैं उस solution को, बल्कि किसी और लिक्विड में घोल के बनाते हैं, उसका नाम क्या देते हैं? Non aqueous solution. अब आता है फ्रेंड, जब solution बनाते हैं सो कंडीशन अगली जो अराइज होती है, एक होता है saturated solution और एक होता है unsaturated solution. ये टर्म भी काफी इंपॉर्टेंट है। सैचुरेशन का मतलब होता है फ्रेंड सेटिस्फाइड हो जाना, यानी संतुष्ट हो जाना। अनसेचुरेशन का मतलब क्या होता है? अनसेटिस्फाइड रहना, असंतुष्ट रहना। इसको हम बेसिक एग्जाम्पल के थ्रू थोड़ा समझते हैं फ्रेंड्स। पहले अगर बताना है तो मैं ये बता सकता हूं कि ऐसा solution जिसमें और ज्यादा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट अगर घोल सकते हैं, यानी और अमाउंट ऑफ सॉल्यूट घोले जा रहा है, घोले जा रहा है, उसको क्या कहेंगे? Unsaturated solution. और ऐसा solution जिसमें और ज्यादा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट नहीं घोल सकते हैं, वो क्या हो जाएगा, Saturated solution. यानी सैचुरेटेड solution एक ऐसा solution होता है जिसमें आप और एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट नहीं घोल सकते हैं। अगर एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट मिलाएंगे फ्रेंड तो सारा का सारा सॉल्यूट क्या होगा, बॉटम में बैठना शुरू हो जाएगा। यानी कि these are the solution in which no more solute can dissolve. Suppose करिए, यहाँ पे समझना और आसान हो जाएगा हमारे लिए। एक गिलास पानी लिए फ्रेंड्स, उसमें एक चम्मच अगर चीनी मिलाए तो घोल दिया, अभी घोलते जाएगा तब unsaturated रहेगा, दो चम्मच मिलाया तो घोल दिया, तीन चम्मच मिलाया तब भी घोल दिया, बट चौथा चम्मच चीनी का जैसे मिलाया वो घोलना बंद कर दिया, यानी कि तीन चम्मच के बाद क्या हो जाएगा, वो सैचुरेट हो गया। और एक्स्ट्रा अमाउंट मिलाएंगे तो बॉटम में वो बैठना शुरू हो जाएगा। तो जब तक वो घोले जा रहा था तब तक क्या होता है, वो unsaturated हो जाता है, और जब घोलना बंद कर दिया तो क्या हो जाएगा, सैचुरेटेड। सो saturated solution एक ऐसा solution होता है जिसमें हम और एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट नहीं घोल सकते हैं, और unsaturated solution एक ऐसा solution होता है जिसमें और ज्यादा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट आप घोल सकते हैं। यानी कि these are the solution which still can dissolve more amount of solute, जो और ज्यादा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट घोल सकते हैं। यहाँ पे एक पॉइंट ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि अगर कोई solution सैचुरेट हो गया है तो कुछ ऐसी कंडीशन है जिसको लगाएंगे तो फिर से वो अनसेचुरेट हो जाएगा। जैसे काम क्या कर सकते हैं, by increasing the temperature. Temperature अगर बढ़ाएंगे तो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल का काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो सॉल्यूट के मॉलिक्यूल पे और तेजी से स्ट्राइक करेंगे, और जैसे और तेजी से कोलाइड करेंगे तो वो जो सैचुरेट होकर बॉटम में बैठा था वो भी छोटे छोटे पार्टिकल में क्या होगा, टूट जाएगा। यानी बाय इंक्रीजिंग द टेम्परेचर किसी भी saturated solution को unsaturated में कन्वर्ट किया जा सकता है। या फिर उसमें सॉल्वेंट का अमाउंट बढ़ा दीजिए, फिर से घोलना स्टार्ट कर देगा। बट नॉर्मली होता क्या है कि एक ऐसी कंडीशन आ जाती है जिसमें आप ना तो टेम्परेचर बढ़ा के कोई भी उसमें एक्स्ट्रा अमाउंट डिसॉल्व नहीं कर सकते हैं, उसको क्या कहते हैं, सुपर Saturated solution. ऐसा solution जिसमें किसी भी कंडीशन में कोई सॉल्यूट आप एक्स्ट्रा डिसॉल्व नहीं कर सकते हैं टेम्परेचर बढ़ा के, तो उसको क्या कहते हैं, सुपर Saturated solution हो गया है। अब आता friends dilute solution and concentrated solution. अब जो ग्लास में अगर आप चीनी मिला रहे हैं, ग्लास के पानी में अगर एक चम्मच चीनी मिलाएंगे तो थोड़ा पतला solution बनेगा, उसी में अगर तीन चम्मच चीनी मिला देंगे तो और गाढ़ा solution बन जाएगा। सो जो गाढ़ा solution हो जाएगा जिसमें सॉल्यूट का अमाउंट ज्यादा रहेगा फ्रेंड्स, उसको क्या नाम देंगे, concentrated solution. और जो पतला solution रहेगा जिसमें सॉल्यूट का अमाउंट कम रहेगा उसको क्या नाम देंगे हम, dilute solution. यानी कि dilute solution एक ऐसा solution होता है जिसमें less amount of solute present रहता है।
These are the solution which contains less amount of solute. और concentrated solution फ्रेंड्स एक ऐसा solution होता है जिसमें ज्यादा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट आप घोल के और गाढ़ा बना देते हैं। यानी सॉल्यूट के पार्टिकल की बात करते हैं तो dilute में क्या होंगे, कम, और concentrated में क्या हो जाएंगे, ज्यादा गाढ़ा हो जाएगा। These are the solution which contains more amount of solute. So ये रहे कुछ basics of the solution friends, जो आपको solution chapter पढ़ने के लिए, समझने के लिए, इसके न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कई सारे एग्जाम लाइक एनडीए में और कुछ पॉलिटेक्निक एग्जाम में कुछ डिफिनीशन ऐसे पूछ जाती है। सो ये वाला टॉपिक जो आज मैंने आपको पढ़ाया है काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सो इसको ध्यान में रखिएगा। कोई भी डाउट जनरेट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन पूछिए। अदरवाइज मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं कि हमको ये डाउट है, आपको उसका जवाब मिल जाएगा। Thank you friends.